आज से 35 वर्ष पहले टेलीविजन के इतिहास में रिकॉर्ड बनाने वाले महाभारत जैसे धारावाहिक सीरियल में गुरू द्रोणाचार्य की भूमिका निभाने वाले एक्टर सुरेन्द्र पाल के मजबूत इरादों की बात की जाए तो शब्द कम पड़ जाएंगे। सीधी भाषा में अगर कहें तो किरदार अनेक, जज्बा एक, इसमें कोई दो राय नहीं है। दुनिया भर में ऐसे बहुत ही कम लोग होते हैं जिन्हें लोग अपने किरदार से पहचानते हैं। एक्टर सुरेन्द्र पाल ने मथुरा के पत्रकार दिनेश सिंह तरकर को दिए इंटरव्यू में कहा कि उन्हें ब्रज से बचपन से ही प्यार है। एक्टर सुरेन्द्र पाल ने यह भी कहा कि वह बचपन में मथुरा की गलियों में खूब घुमा करते थे। सुरेन्द्र पाल का जन्म उत्तर प्रदेश के लखनऊ में हुआ है, लेकिन उन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा कान्हा की नगरी में भी ग्रहण की है। साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि जब जब धर्म को हानि होती है, भगवान श्री कृष्ण तब तब ब्रज की धरा पर अवतार लेते रहेंगे। एक्टर सुरेन्द्र पाल ने टेलीविजन के इतिहास में 35 वर्षों के लंबे सफर में उन्होंने टीवी सीरियल्स और फिल्मों में कई महत्वपूर्ण किरदार निभाए हैं। सुरेन्द्र पाल ने अपनी फिल्मी कैरियर की शुरुआत उन्नीस सौ चौरासी में की थी। ये जोधा अकबर, खुदा गवाह और शहर जैसी फिल्मों में कार्य कर चुके हैं। इनके अलावा ये टीवी धारावाहिक रहने वाली महलों की, लेफ्ट राइट, विष्णु पुराण धारावाहिक और महाभारत टीवी धारावाहिक, शक्तिमान, देवों के देव महादेव जैसे ऐतिहासिक सीरियल में भी काम कर चुके हैं। सुरेन्द्र पाल ने डीडी वन पर प्रसारित होने वाले टीवी धारावाहिक महाभारत में गुरू द्रोणाचार्य की भूमिका निभाई है। शक्तिमान में तमराज किल्विस की भूमिका निभाई, जिसने बच्चों के दिलों में एक अलग ही छाप छोड़ी है। तो वहीं देवों के देव महादेव में राजा प्रजापति दक्ष की भूमिका निभाई है। आपको बता दें कि एक्टर सुरेन्द्र पाल ने अलग-अलग सीरियल्स के दस हजार से अधिक एपिसोडों में ऐसे बहुत किरदार किए हैं जिन्होंने दर्शकों के दिलों में अपनी एक अलग जगह बनाई है। वहीं एक्टर सुरेन्द्र पाल ने इंटरव्यू के दौरान कहा कि कलाकार को जब बहुत खुशी होती है जब उसके किरदार की वजह से कलाकार को पहचानते हैं। आपको बता दें कि इन दिनों कान्हा की नगरी में योगीराज भगवान श्री कृष्ण की क्रीड़ा स्थली रमणरेती महावन में श्रीमद् पुराण रहस्य में नई टीवी धारावाहिक की शूटिंग चल रही है। इसी दौरान एक्टर सुरेन्द्र पाल सिंह से मथुरा के युवा पत्रकार दिनेश सिंह तरकर ने ब्रज कलाकार दुर्गी भैया के साथ इंटरव्यू किया। साथ ही साथ आपको बता दें कि वर्ष दो हज़ार बारह के दौरान डीडी वन के महिला प्रधान सीरियल नैन्सी में एक्टर सुरेन्द्र पाल के साथ ब्रज कलाकार दुर्गी भैया ने पॉलिटिशियन की भूमिका निभाई थी। तभी से यह कलाकार साथी के साथ साथ एक अच्छे दोस्त की भूमिका भी निभा रहे हैं।
ब्रिज की भूमि और यहाँ पे हमारे बाल कन्हैया लाल जी का जन्म, जन्मभूमि, एक पावन नगरी, इसमें कदम रखना ही हमारे लिए एक बहुत बड़े सौभाग्य की बात है। मैं, मुझे ब्रजभूमि से बहुत प्यार है, ब्रज के लोगों से बहुत प्यार है, और यही कारण है कि ये भूमि मुझे बार-बार खींच के भी ले आती है। <laughs> महाभारत में भगवान श्री कृष्ण ने कहा था, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानि भवत भाव अद्भुत धर्म अधर्मस्य तदात्मानं सजानम। जब जब धर्म की हानि होगी तब तक मैं प्रकट होऊंगा। और इस ब्रज भूमि पे ही भगवान कृष्ण अधर्मियों का नाश करने के लिए बार-बार जन्म लेते हैं।
बस नाम बदल जाता है, लेकिन कार्य वही होता है उनका।
राधे राधे, मैं दिनेश सिंह तरकर। कहते हैं कि पहचान किसी चीज़ की मोहताज नहीं होती, ऐसी ही एक शख्सियत है हमारे साथ फिल्म जगत से सुरेंद्र पाल जी। राधे राधे।
राधे राधे।
आप आज कान्हा की नगरी में आए हैं और आपको सबसे पहले सर कान्हा की नगरी में आकर आज कैसा लग रहा है?
<laughs> मथुरा से मेरा बहुत पुराना रिश्ता है। मैं यहाँ पे बाल विद्या मंदिर मथुरा के जो स्कूल है उसमें पहली कक्षा में, दूसरी कक्षा में, तीसरी कक्षा में पढ़ा हूँ। मैं घर से निकलकर पैदल जाया करता था मथुरा की इन गलियों में और वहाँ से मैंने अपना ज़िंदगी की शुरुआत जिसे कहते हैं वो शुरू की थी। और आज ईश्वर की दया से मैं इस मुकाम पे बम्बई में पहुँचा हूँ फिल्म इंडस्ट्री में। ये सब राधे राधे का आशीर्वाद है। <laughs>
ब्रज में आप सर आते हैं, ब्रज से आपका एक प्राचीन लगाव भी रहा है। समय समय पे श्री बांके बिहारी जी भी आपको ब्रज में बुलाते
जी जी जी, बांके बिहारी जी के हमने कई बार दर्शन किए हैं। रंग जी के मंदिर में हम जाके दर्शन करके आए हैं और द्वारकाधीश जी के हमने दर्शन किए हैं और बहुत बार हम यहाँ पर मथुरा में होली दरवाजे पे बहुत बार गए हैं। कई बार शूटिंग के सिलसिले में भी मथुरा आने का सौभाग्य प्राप्त हुआ मेरा। और ब्रज की भूमि तो खैर प्रभु की भूमि है और यहाँ जो भी कदम रखता है वो तभी कदम रख सकता है जब भगवान श्री कृष्ण का आदेश होता है। और महाभारत में भगवान श्री कृष्ण हमारे साथ थे। देवों का देव महादेव में प्रजापति दक्ष की भूमिका निभाने का मुझे सौभाग्य प्राप्त हुआ। शक्तिमान में किल्विष का किरदार निभाने का मुझे सौभाग्य प्राप्त हुआ। और इन दोनों भी मेरे तीन चार धारावाहिक चल रहे हैं। तेरी मेरी डोरियां स्टार प्लस पे चल रहा है, जो कि आजकल बहुत पॉपुलर शो हो गया है। और रामायण सोनी टीवी पे चल रहा है। और प्रचंड अशोक, जिसमें मैंने राजा चंद्रगुप्त मौर्य का रोल किया है, वो अपना कलर्स पे चल रहा है। और सावी की सवारी भी कलर्स पे चल रहा है। इस तरह आज भी मेरे चार शो चल रहे हैं। हाँ, फिल्म इंडस्ट्री के बारे में मैं इतना ही कह सकता हूँ कि ये एक बहुत लंबी यात्रा रही है मेरी। करीब पैंतीस वर्ष हो गए हैं जब पहली महाभारत टेलीकास्ट हुआ था, उसमें मैंने द्रोणाचार्य का किरदार निभाया था। दर्शकों ने बहुत पसंद भी किया था। और I was very very young उस वक्त था जब मैं जब मैंने महाभारत किया था। महाभारत से मेरा सिलसिला यूँ कहिए कि टेलीविज़न का एक शुरुआत हो गई थी और करीब पैंतीस पैंतीस साल हो गए हैं उस महाभारत, पुरानी महाभारत को टेली और इस बीच में पैंतीस साल से लेकर इस पैंतीस साल की टेलीविज़न यात्रा में मैं करीब दस हजार एपिसोड अभी तक कर चुका हूँ। अगर आप मुझसे पूछेंगे कौन सा किरदार ऐसा है जो आपका मन पसंदीदा किरदार है, कौन सा कैरेक्टर ऐसा है जो आप करने की इच्छा रखते हैं, कौन सा कैरेक्टर ऐसा है जिसको आप करने की चाहत रखते हैं, मैं अपने दर्शकों को यही बताना चाहता हूँ कि ऐसा कोई भी रोल अब हिंदुस्तान के आ, कहानी में होगा नहीं जो कैरेक्टर मैंने निभाया ना हो।
कह सकते हैं कि किरदार
अगर जैसे जैसे आप कह सकते हैं आ, आ, राम रामायण किया आपने, मैंने बोला हाँ किया। रामायण में मैंने रावण का रोल किया और ये जो नई रामायण सोनी टीवी पर आ रही है नौ बजे डेली, उसमें मैंने गुरु वशिष्ठ का रोल किया। उसके बाद मैंने परशुराम जी का रोल किया, द्रोणाचार्य का किया, भीष्म पितामह का किया, महाराणा प्रताप किया, पृथ्वीराज चौहान किया और देवों का देव महादेव में दक्ष प्रजापति किया। तो मैं ये कह रहा हूँ अनगिनत ऐसे रोल हैं मेरे जीवन में जो मैं सारे के सारे करीब करीब पोर्ट्रे करूँ। आप ये भी पूछेंगे मुझसे कि आपने इतने अलग अलग प्रकार की विभिन्न प्रकार की भूमिकाएं कैसे कर ली। <coughs> मैं बोलूँगा <coughs> कि मुझे ईश्वर का आशीर्वाद था जो इतनी विभिन्न प्रकार की भूमिका करने का मुझे सौभाग्य प्राप्त हुआ। बहुत कम कलाकार हैं जो टेलीविजन या फिल्म के ऊपर जिन्होंने इतनी तरह की भूमिकाएं निभाई हों और मुझे इतनी सारी भूमिका निभाने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। और आज भी मैं ये कह सकता हूँ कि करीब पैंतीस साल हो गए हैं टेलीविज़न जब शुरू हुआ था, महाभारत रामायण के टाइम पे टेलीविज़न शुरू हुआ था और अभी तक कैरेक्टर्स भूमिकाएं मेरा पीछा नहीं छोड़ती हैं और मैं भी कभी खाली नहीं बैठा हूँ।
सर जैसे कि
एक कोरोना काल ऐसा था जिस वक्त मुझे आ, खाली बैठने का सौभाग्य प्राप्त हुआ था, लेकिन उस उस दौरान भी मैं काफ़ी काम वाम किया था। और उम्मीद है कि दर्शक अगर मुझे इतना ही प्यार देते रहे तो मैं आगे भी इसी तरह काम करता रहूँगा और दर्शकों का मनोरंजन भी करता रहूँगा।
सर जैसे कि आप जाते हैं, आपको लोग मिलते होंगे, आपके जो दर्शक हैं, तो एक फैंस में एक वो रहती है कि आपने देवों के देव महादेव में दक्ष प्रजापति जी का एक किरदार निभाया, महादेव जी के ससुर जी का एक किरदार निभाया, तो लोग आपको उस एक रूप में देखते होंगे, आपको कैसा लगता है?
<laughs> कलाकार को बहुत अच्छा लगता है जब उसके किरदार से उसकी पहचान बनती है, और मुझे भी उतना ही अच्छा लगता है जब लोग मेरे कैरेक्टर के नाम से मुझे बुलाते हैं। जब मुझे लोग कहते हैं प्रजापति दक्ष जा रहे हैं, देखो प्रजापति दक्ष आ रहे हैं, तो बहुत खुशी होती है मुझे, मुझे बहुत अच्छा लगता है। और मेरे ख्याल से हर कैरेक्टर को अच्छा लगता है, क्योंकि उसके कैरेक्टर से पहचान तभी मिलती है जब वो जो वो या तो वो शो बहुत पॉपुलर है या वो किरदार बहुत पॉपुलर है, जिसकी वजह से लोग उसे पहचान मिल रही है। और बहुत कम कलाकार होंगे, मैं ये कह सकता हूँ, जिनको उनके कैरेक्टर के नाम से दुनिया बुलाती है। जैसे मुझे ज़्यादातर द्रोणाचार्य के नाम से बुलाएगी, या मुझसे कहती है किलविश कहाँ गया है, किलविश अंधेरा कायम रहे, या कहती है दक्ष प्रजापति देखो आ रहे हैं, वो देखो दक्ष प्रजापति आ रहे हैं। तो मुझे अच्छा लगता है और ये मेरी सफलता का राज है कि जब अगर ऑडियंस आपको आपके कैरेक्टर से बुला रही है, आपके ओरिजिनल नाम से नहीं, आपके कैरेक्टर से बुला रही
धन्यवाद सर।
है। धन्यवाद।
जैसा कि आप देख रहे थे हमारे साथ रहे फिल्म जगत फिल्म जगत से सुरेंद्र पाल जी। उन्होंने बताया कि 35 वर्ष की उनकी एक लंबी यात्रा रही टेलीविज़न के सफ़र में, जिन्होंने उन्होंने काफ़ी फिल्में की हैं इस दौरान और काफ़ी सीरियल्स किए हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि एक व्यक्ति का व्यक्तित्व तब निखरता है जब वो एक आयाम स्थापित कर लेता है। सुरेंद्र पाल जी की अगर बात की जाए तो 35 वर्ष की बहुत संघर्ष में यात्रा रही और बहुत लंबी यात्रा में उन्होंने 12,000 से एपिसोड्स किए हैं और इतना एक लंबा सफ़र आज के समय में अपने आप में एक रखता है। और कहीं वो जाते हैं तो दर्शक आज उन्हें कहीं आचार्य चाणक्य के नाम से जानते हैं, कहीं गुरु द्रोणाचार्य जी के नाम से जानते हैं, तो कहीं दक्ष प्रजापति जी के नाम से। तो एक उन्होंने बताया कि एक इंसान को, एक अभिनेता को जब उनके दर्शक उस कैरेक्टर में देखते हैं तो उन्हें और भी काफ़ी अच्छा लगता है। ब्रजभूमि में आए हुए थे और श्रीमद् महापुराण रहस्यम की यहाँ शूटिंग चल रही थी और रमन रेती में रमन बिहारी लाल की ऐसी कृपा है, असीम कृपा कि उन्होंने ब्रज रज में आकर उन्हें उन्होंने बताया कि काफ़ी अच्छा लगा। और हमारे साथ रहे सुरेंद्र पाल जी, मैं दिनेश सिंह तरकर, मथुरा।